नमस्कार साथियों, opclasses के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे केंद्रीय बजट 2024 के बारे में। तो हाल ही में वित्त मंत्री nirmala sitharaman द्वारा 23 जुलाई 2024 को रिकॉर्ड सातवीं बार केंद्रीय बजट पेश किया गया। इसके पहले जो चुनाव हुए थे, चुनाव के पहले अंतरिम बजट पेश किया गया था और ये 2024 का पूर्ण बजट है। बात करेंगे बजट की, तो बजट शब्द का संविधान में कहीं भी उल्लेख नहीं है। बजट के स्थान पर वार्षिक वित्तीय विवरण नाम से विवरण दिया गया है। बजट की बात करें तो बजट शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है चमड़े का थैला। आगे देखेंगे कि बजट 2024 का जो आकार है वह अड़तालीस दशमलव दो एक लाख करोड़ का है। अगर पूर्ण रूप से देखा जाए तो बजट का आकार अड़तालीस लाख बीस हजार पाँच सौ इक्कीस करोड़ रुपए है। बजट 2024 की थीम है रोजगार, कौशल, एमएसएमई और मध्यम वर्ग पर ध्यान केंद्रित करें। 2024 के बजट में जो फोकस है चार बिंदुओं पर किया गया है, जिसमें पहला बिंदु है गरीब, दूसरा है युवा, तीसरा है अन्नदाता और चौथा है नारी। इसके अलावा बजट 2024 के चार मुख्य विषय रखे गए हैं, जिनमें रोजगार, कौशल प्रशिक्षण, एमएसएमई और मध्यम वर्ग शामिल हैं। बजट 2024 में कुल नौ प्राथमिकताएं बताई गई हैं। पहली प्राथमिकता है कृषि में उत्पादकता एवं लचीलापन, दूसरी प्राथमिकता है रोजगार एवं कौशल, तीसरी प्राथमिकता है समावेशी मानव संसाधन विकास और सामाजिक न्याय, चौथी प्राथमिकता है विनिर्माण और सेवाएं, पांचवी प्राथमिकता है शहरी विकास, छठवीं प्राथमिकता है ऊर्जा सुरक्षा, सातवीं प्राथमिकता है आधारभूत संरचना, आठवीं प्राथमिकता है नवाचार अनुसंधान एवं विकास, वहीं नौवीं प्राथमिकता है अगली पीढ़ी के सुधार। तो इन नौ प्राथमिकताओं को आपको बहुत अच्छे से याद करना है, परीक्षा में यहाँ से प्रश्न जरूर बनेगा। आगे देखेंगे कि बजट के लिए रुपया आता कहाँ से है और यह रुपया कहाँ पर खर्च किया जाता है। तो बात की जाए 100% की, तो 100% में कर्ज एवं देयताओं से 27% हिस्सा आता है, आयकर से 19% हिस्सा आता है और जीएसटी से 18% हिस्सा आता है। इसके अलावा कॉरपोरेट कर से 17%, गैर कर राजस्व से 9%, केंद्रीय उत्पाद शुल्क से 5%, सीमा शुल्क से 4% और गैर ऋण पूंजी से 1% रुपए का हिस्सा आता है। आगे देखेंगे कि रुपए खर्च कहाँ पर होता है, तो राज्यों के हिस्से के रूप में 21% खर्च किया जाता है, ब्याज भुगतान के रूप में 19%, केंद्र सरकार की क्षेत्रीय योजनाओं के लिए 16% खर्च किया जाता है, वित्त आयोग के लिए 9 प्रतिशत खर्च किया जाता है। केंद्र प्रायोजित योजनाओं में 8 प्रतिशत खर्च होता है। रक्षा क्षेत्र पर 8 प्रतिशत खर्च होता है। सब्सिडी पर 6 प्रतिशत खर्च होता है। पेंशन पर 4 प्रतिशत खर्च होता है और अन्य खर्चों में भी 9 प्रतिशत खर्च हो जाता है। तो ये बात हुई कि रुपए कहाँ से आता है और कहाँ पर खर्च होता है। आगे 2024 के बजट में राजकोषीय घाटे का जो अनुमान है वो 4.9 प्रतिशत रखा गया है। अगले वर्ष के लिए यह अनुमान 4.5 प्रतिशत बताया गया है। आगे बात करेंगे टैक्स स्लैब की। तो टैक्स स्लैब में बताया गया है कि तीन लाख तक की आय पर कोई भी टैक्स दे नहीं होगा। इसके बाद तीन से सात लाख पर पाँच प्रतिशत, सात से दस लाख पर दस प्रतिशत, दस से बारह लाख पर पंद्रह प्रतिशत, बारह से पंद्रह लाख पर बीस प्रतिशत और पंद्रह लाख से अधिक आय पर तीस प्रतिशत टैक्स देना होगा। आगे बात करेंगे प्रमुख मदों पर खर्च पर। तो सबसे ज़्यादा जो खर्चा है वह रक्षा बजट के लिए रखा गया है। रक्षा बजट कुल छः लाख इक्कीस हज़ार नौ सौ चालीस करोड़ रुपए, जो कि सर्वाधिक है, रखा गया है। इसके बाद दूसरे नंबर पर ग्रामीण विकास, तीसरे नंबर पर कृषि, चौथे नंबर पर गृह मंत्रालय, पांचवें नंबर पर शिक्षा, छठवें नंबर पर सूचना प्रौद्योगिकी और फिर स्वास्थ्य के लिए आवंटित किए गए हैं। आगे बात करेंगे कि सबसे ज़्यादा किस योजना को आवंटित किए गए हैं। तो सबसे ज़्यादा जो रुपए है मनरेगा के लिए छियासी हज़ार करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। आगे 2024 के बजट की कुछ अन्य बातें जानते हैं, जैसे कृषि क्षेत्र के लिए कुल एक दशमलव पाँच दो लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। कृषि क्षेत्र के लिए अन्य बातें जानेंगे, जैसे नौ उच्च पैदावार फसलों की बात की गई, बत्तीस फसलों की 109 किस्में लाए जाने की बात की गई है, एक करोड़ किसानों के लिए नेचुरल फार्मिंग की बात की गई है, पाँच राज्यों में किसान क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने की बात की गई है, 400 जिलों में डिजिटल सर्वे होगा, ये भी बजट में बताया गया है। इसके अलावा दस हज़ार बायो रिसर्च सेंटर स्थापित किए जाएंगे। आगे देखेंगे कि महिलाओं के लिए बजट में क्या प्रावधान है। तो तीन लाख करोड़ रुपए का प्रावधान महिलाओं के लिए किया गया है। कामकाजी महिलाओं हेतु हॉस्टल एवं शिशु गृह निर्माण के लिए तीन हज़ार एक सौ पैंतालीस करोड़ रुपए आवंटित किए गए। महिला एवं बाल विकास हेतु छब्बीस हज़ार बानवे करोड़ रुपए आवंटित किए गए। वहीं महिला सशक्तिकरण के लिए छः सौ उनतीस करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। आगे बात करेंगे युवाओं की, तो 500 शीर्ष कंपनियों में प्रतिवर्ष एक करोड़ युवाओं को इंटर्नशिप की बात की गई है। इस इंटर्नशिप के दौरान पाँच हज़ार रुपये सैलरी और छः हज़ार रुपये का भत्ता दे होगा। शिक्षा के लिए कुल एक दशमलव चार आठ करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। पाँच वर्षों में दस हज़ार I T I को हब एंड स्पोक के रूप में अपग्रेडेड किया जाएगा। बात करेंगे रोजगार की, तो रोजगार के तहत राष्ट्रीय औद्योगिक मिशन के तहत बारह औद्योगिक पार्क स्थापित किए जाएंगे।
इसके अलावा 100 शहरों में औद्योगिक पार्क का विकास करने की भी बात बजट में की गई है। मुद्रा लोन को बढ़ाकर 10 लाख रुपए से 20 लाख रुपए कर दिया है। सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत एक करोड़ घरों को 300 यूनिट मुफ्त बिजली देने की बात की गई है। इस योजना के लिए अभी तक कुल 14 लाख आवेदन प्राप्त हो चुके हैं। आगे युवाओं के लिए पीएम पैकेज के तहत पाँच प्रकार की योजनाओं की घोषणा भी की गई है। आगे देखेंगे कि बजट में कुछ योजनाएँ घोषित की गई हैं उनके बारे में। जैसे पूर्वोदय योजना जो घोषित की गई वो पूर्वी भारत के विकास के लिए घोषित की गई है। एक नई योजना एनपीएस वात्सल्य योजना की भी बात बजट 2024 में की गई है। इसके तहत अभिभावक अपने अल्पवयस्क बच्चों के लिए अंशदान कर सकते हैं। विवाद से विश्वास योजना जो कि आरबीआई हेतु शुरू की गई है, इसकी बात भी बजट में की गई। इसके अलावा आर्थिक नीति फ्रेमवर्क योजना की भी बात की गई और पीएम आवास योजना के तहत तीन करोड़ नए घर दिए जाने की भी बात बजट 2024 में की गई है। 30 लाख से अधिक जनसंख्या वाले 14 शहरों के रोड इंफ्रास्ट्रक्चर विकास योजना की भी बात बजट 2024 में की गई है। ये डाटा आपको एज it is याद रखना है, इसको आप दो तीन बार देख लेंगे तो आपको पूरा डाटा याद हो जाएगा। आगे जानेंगे कि पर्यटन के लिए बजट में क्या-क्या बताया गया है। तो पर्यटन के तहत काशी विश्वनाथ मंदिर कॉरिडोर की तर्ज पर विष्णुपद मंदिर कॉरिडोर तथा महाबोधि मंदिर कॉरिडोर का विकास किया जाएगा। नालंदा विश्वविद्यालय का विकास पर्यटन स्थल के रूप में किया जाएगा। इसके अलावा ओडिशा में भी पर्यटक स्थलों का विकास किया जाएगा। यह बजट 2024 में प्रावधान किया गया है। आगे देखेंगे विज्ञान प्रौद्योगिकी के लिए, तो स्पेस अर्थव्यवस्था को पाँच गुना बढ़ाने के लिए 10 साल का समय दिया जाएगा। अनुसंधान नेशनल और रिसर्च फंड की स्थापना की जाएगी। अंतरिक्ष अर्थव्यवस्था के लिए एक करोड़ लाख की पूंजी निधि की भी बात बजट 2024 में की गई है। कुछ अन्य बातों के तहत बजट 2024 में पूर्वोत्तर क्षेत्रों में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की 100 से अधिक शाखाएँ खोलने की बात की गई। इसके अलावा प्रधानमंत्री जनजातीय उन्नत ग्राम अभियान शुरू करने की बात की गई है, जिसके तहत तिरसठ हजार गाँव कवर किए जाएँगे और इस योजना के या इस अभियान के तहत पाँच करोड़ जनजातीय लोगों को लाभ होगा। बजट में बिहार व आंध्र प्रदेश के लिए कुछ अलग से प्रावधान किए गए हैं। बिहार को उनसठ हजार करोड़ रुपए दिए गए हैं, वहीं आंध्र प्रदेश को उसकी नई राजधानी के लिए पंद्रह हजार करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। बजट 2024 में यूपी को दो दशमलव चार चार लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए। रेलवे को दो लाख बासठ हजार दो सौ करोड़ रुपए आवंटित किए गए। नदी विकास गंगा पुनरुद्धार के लिए तीस हजार दो सौ तैंतीस दशमलव आठ तीन करोड़ रुपए आवंटित किए गए। पड़ोसी प्रथम नीति के तहत भूटान को सर्वाधिक दो हजार अड़सठ करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। इसके अलावा विदेश मंत्रालय को बाईस हज़ार एक सौ चौवन करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। तो आज के इस वीडियो में हमने बजट 2024 से संबंधित प्रमुख बातों को जाना। वीडियो के संबंध में अगर आपकी कोई शिकायत या सुझाव हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।